कि आप लोग बहुत ज़दा टिप्स मांगते हैं कि सिटॉक मार्ट केसा को ट्र निधी जिससे में बहुत ज़दा पैसा आजए वेल आपको आश्वल में तीन टेप देने वाला हूँ जिससे आपको short shot पैसा आएगा stock market से आप बहुत ज़दा पैसा कमा सकते हो बट यह जो tips हैं जितनी असान लग रही हैं उन्हें follow करना उतने मुश्किल है तो अगर आप मुश्किल काम के लिए ready हो you can make money so let's start with the very first tip देखिए stock market में आप दो चीज़े करते हैं हमने last video में पिडिस्कस किया था either you trade आप trading करते हैं और आप invest करते हैं बट मैं हमेशा आपको यह की बात बोलूँगा कि अगर आपको actual में अमीर बनना है तो आपको investments करनी चाहिए अब यह तो समझ आगे investment करनी चाहिए बट अब बात आती है जब आप investment की बात करते हैं दो चीज़े matter करती है investment की उपर कि आपको सबसे पहले यह देखना है कि आप कितना पैसा लगाने वाले है जितना ज़्यादा पैसा invest करेंगे उतना ज़्यादा आपको ROI आएगा अब उसके साथ से आपको यह भी देखना है कि rate of interest क्या है ROI से rate of interest भी आजाता है और return on investments भी हो जाता है तो ROI अगर माल लीजे आपका 12% है तो यहाँ पर कहते हैं stock market के अंदे 12% बहुत अच्छा है अगर 8% है तो आप inflation के बस जस टूपर चल रहे हो और अगर आपका 15% से 20% के आसपस आ रहा है तो आप बहुत कमाल कर रहे हो आप बहुत तेजी से करोड़ पती बन सकते हो अब यह जो खेल है कि आप कितना पैसे invest करते हो और कितना ज्यादा rate of interest मिलता है इसके असास एक और चीज़ आजाती है कि आप कितने time के लिए invest करते हो तो अब जो मेरी number one tip है आप यह समझे अगर आपको बहुत तेजी से आगे बढ़ना अपने portfolio को बहुत तेजी से आगे लेके जाना है तो इन तीन चीजों के उपर हमें काम करने पहली चीज़ हम कितने time के लिए invested रहते हैं जितना ज़ाधा time के लिए due इतना ज़ाधा आपका फायदा होगा दूरी जिता कितना पैसा invest करते हो और तीसरी चीज़ आजती है कि आपको RE over return on investment कैसे मिलता है अब लोग हमेशा किस तरफ भागते हैं आरोई बढ़ाने के चुक्त कि हमें return on investment बहुत जादा मिल जाए हमें 30% return on investment मिल जाए और अगर आपको समझ नहीं कि rate of interest बहुत matter करता है बट लोग यहां पर देखते हैं इसलिए वो क्या करते हैं जो risky stocks होते हैं जो penny stocks होते हैं जो small cap companies होती हैं उनमें पैसा लगाते हैं और वो सुचते हैं हमें बहुत तेजी से मुनाफ़ा होगा हमारा पैसा बहुत तेजी से डबल हो जाएगा और यहीं पर आ instead of looking at कि हमें rate of interest क्या मिलेगा हमें कितना जाधा growth मिलने वाली है उससे जाधा यह देखें कि आप कितना पैसा लगाने वाले हो कितने time के लिए invested रहने वाले हो so this is very crucial factor बट अब होता क्या है जब भी हम कुछ कमाते हैं हम उसमें से सेव जरू करते हैं हम इंडियन में सेविंग की आदत बहुत अच्छी है तो अगर कोई इंसान माली जे 30,000 रुपे कमाता है और उसके खर्चे 20,000 रुपे हैं तो 10,000 रुपे को सेव कर लेता है बट सेविंग में पड़े रहने के लिए पैसा रखते हो कि एमर्जिंसी के लिए यूज हो जाएगा यह सेविंग आपकी बहुत कम है तो फिर आप बिलकुल पौवर्टी लाइन के पास ही हो क्योंकि अगर आप सेविंग को इंवेस्ट नहीं करोगे तो आप कभी अमीर नहीं आपको कुछ ऐसा तरीका ढूंड़ना पड़ेगा कि अगर आप सो भी रहे हैं तब भी आप पैसा कमा रहे हों ऐसा वारन बफे बोलते हैं अधर वाइस आप पूरी जिंदगी काम करते रहोगे और जो लोग रात में सोते सोते पैसे कमाने का तरीका नहीं डूंडते उस ज समझ आगया कि सेविंग हमें रेगुलरी करनी है और उन्हें हमें इन्वेस्ट करना है बट कब करना है वेन यू आर एक्चुली रिक्वार्ट तो इन्वेस्ट इसका मतलब यह नहीं कि आज मेरी सैलरी आई है मैं 20,000 रुपे रख लेता हूं खर्चे के लिए और 10,000 अच्छे रिटर्ण दे सकते हैं लेट मीटे लिए अगर आप ऐसा देखते हैं कि कुछ स्टॉक्स बहुत अच्छे हैं आप अपने एक लिस्ट में यह स्टॉक्स की जिन्हें आप पसंद करते हैं मैं लास्ट वीडियो में बताया था कि आपको हमेशा स्टॉक्स की जगा बिज्ट में इंविस्ट करना चाहिए बिज्ट देखो कौन सी कमनी अच्छा बिज्ट करें अपने गर में प्रोड़्स देखते हो आप जब आपको उच्छी होो लिए idi ai चुजा ओप इमें मत यूझ कर लेंग तो पीड लाइट बहुत बड़ीकंपडी अब पिड लाइट एक पैसा आया तब ढाल दो प्राइब क्या खरने आपको इन स्टॉक्स पे अच्छल में अलर्ड लगा के रखना चाहिए उस प्राइस का जिस प्राइस पे आप खरीदने के लिए रेडियो इसका मतलब है कि मैं यह नहीं कह रहा कि आप अभी के लिमिट और लगा हो वह बाद में बात करेंगे कि कैसे लगाते हैं उसका फाइ इसकों के बारे में कैसे जान सकते हैं कि इन्वेस करना चाहिए नहीं करना चाहिए बट मैं भी आपको जो पॉइंट बोल रहा हो यह है कि अब लिस्ट बना लो ऐसे नहीं जब पैसा आया तब डाल दिया और देखो कि जो इनका जो ग्राफ है जो प्राइस है वो कब नीच नीचे जा रहा है क्योंकि मार्केट का रूल है मार्केट विल ऑल्वेस बाउंस बैक तो अगर आप कभी भी जब नीचे होता है स्टॉक उसे खरीद लेते हो तो बाउंस बैक तो करेगी करेगी और आपको मुनाफ़ा होने के ज़्यादा चांस हुजेंगे बट सबोस कीज आप चाहिए 100 रुपे लगा रहे हो यह निकि मैंने तो बैस 500 रुपे तो लगाया था 10,000 रुपे तो लगाया था मुझे कोई फरक नहीं पड़ता वह उसे भी क्यों लूस करना है टाइम लो पेशन्स लो यह मत देखो बढ़रा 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 होत और मेरा दूसरा रूल है मार्केट विल और बांस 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 तो यह नीचे जा रहा है तो आपके पैसा होना चाहिए तो जो पैसा आप सेव कर रहे हो मैंने बुला सेविंग का एकलौता परपस है कि हम उसे इन्वेस्ट करें और इन्वेस्ट भी कैसे अगर आप यह सोच वेट वाइल अगर आपके वाद दस हजार रुपे और आपका यह लिस्ट में से एक फिवरिट स्टॉक है तो मैं कहूंगा आप तीन चारहजार रुपे लगा थोड़ा सा और पेशन्स रखो हो सकता है जहां पर आप इन्वेस्ट कर रहें उसके बाद भी और टूट जाए तो फिर क्या करना है ? फिर रे-इन्वेस्ट करना है यहां पे भी पैसा लगया यहाँ पे भी पैसा लगाएंगे ओर इसके बाद हब दोड़ा साह्त तोट जाह अरे बहा हिग्षमार पैसे लगा देंगे क्योंकि उसके बाद कमें ए वेट यॉक्ट कारना है उसके बाद की हम थोड़ा सा लॉस में जा रहे हों दो हां पे लॉस बीर करना पड़ेगा क्योंकि हमें Buy and Sell नहीं करना में buy and hold करना है and you will see the magic the magic is market will always bounce back यह rule है so if you'll invest like this you're going to make money for sure आप 100% पैसा कमाएंगे आपको किसी की कोई टिप की जुरुत ही नहीं है आप बड़ी कमनी में पैसा लगा रहे हो अगर उसका आज market price down जा रहा है और यहां पर मैं list क्यों बोल रहा हूं हो सकता है कोई एक company जिस पर बहुत जबा भरोसा कर रहे हो हो सकता उसके साथ कुछ हासा हो जाए जैसे कि yes bank के साथ हासा मतलब stock इतना गिर गया इतना गिर गया कि वह जमीन पर आगया उससे नीचे गुजगया हो तो बट बात यह है कि उसके बाद भी क्या buying opportunity बनती है उसके लिए आपको बहुत सरे analysis करने बढ़ेंगे but the thing is जो इटाक ना हो जैसे बहुत सरे लोगों को हो जाता है तो यहां पर हो सकता आपको यहां पर एक fundamental rule समझ आ गया and third जो सबसे important है जो आपको हर expert भूलेगा आगर हो expert है तो कि बहुत हम जब भी इंवेस्ट कर रहे हैं हम long term के लिए कर रहे हैं लोग क्या करते है माल लेते हैं आपने किसी stock में इंवेस्ट किया और stock में बनते हैं मैं आपका example देता हूँ हम विपरो की बात करते हैं आज से 40 साल पहले हो सकता है आप में से दादतर लोग हो भी ना इस दुनिया में मैं भी नहीं था बड़ अगर 40 साल पहले मान लेते हैं मेरे फादर या मेरे दादा जी सिर्फ और सिर्फ 100 रुपे विपरो में समझें आप यह लॉंग टम कम है आप सोचिए किसी इंसान ने 100 रुपे इंवेस्ट किया और जैसे उसका 130 रुपे हो गया उसने पेज दिया ओ वाटाव प्रॉफिट मैं आज वह रो रहा होगा कि भी यह साथ करोड रुपे हो तो इसलिए लिए लॉंग टम का मैजिक है मै को एक और एक्जामपल दे देता हूं अगर हम इन्फोसिस की बात करते हैं तो इन्फोसिस के शेयर में किसी ने 1995 के अंदर अगर 10,000 रुपे लगा होते हैं मान लेते हैं मेरे फादर ने मैं 1995 में पैदा हुआ था 26 साल गई हूँ तो मेरे फादर ने मेरे नाम पे मेरी मेरे नहीं है जब उसमें समझ आईगी इतनी कि वह उन शेयर के साथ डिसीजन ले सकती है तो वह लेगी मैं कुछ नहीं करूंगा उन शेयर का यह मैंने सोचा है इस इस माय लॉंग टर्म परस्पेक्टिव कि मेरे बच्चे के लिए मैंने सोचा विया मेरी खुशी में मेरे वह 68,000,000,000 रुपीज होते हैं इसका मतलब है कि एक बच्चे की जितनी भी पड़ाई-वड़ाई लिखाई का खर्चा होता है इस दने हम आपको करना होता है सब हो गया ओविसली लॉंग टर्म हमारा फाइदा तभी है जब हम स्टॉक्स को थोड़ा थोड़ा डालियूट करके वो कैश को ले आए हमने पास हम इन्वेस्मेंट इसलिए करते हैं बट वो लॉंग टर्म में जो आपको रिजल्ट देती है न वो कभी भी यह नहीं होता कि मेरे फा अगर आपने यह जो मैंने आपको आज तीन टिप्स दी हैं इन्हें फॉलो कर लिया तो सोचो आने वली आपकी जिनरेशन का क्या होगा तेल भी फिल्टी रिच एक आदमी को सिर्फ अपनी जिन्दगी में मेहनत करके धिमाग लगा के एजूकेशन लेके अपना फिनाइश अपती हुई यह उसका रीजन है क्योंकि उसके बापने मेहनत कर ली तो एक इंसान को तो करना बढ़ेगा विल्टाट भी यू फामली सो बहुत सरे ऐसे लोग हैं जो आज एक मिडिल ग्लास फामली से वीडियो देख रहे हैं मेरा सवाल आप से विल यू बीड़ फर्स मिल और अगर फेस्बुक पे देख रहे हो, फॉलो गरू, I will see you in the next video, Till the time, you go self maid. 3 काराओेंग पित्री को काराओेंग बिल फासे धर नहाःएंब पुर मैं आरन